नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज बात किया जाएगा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा UPSI Exam DATE को लेकर बहुत ही बड़ी खबर जो कल शाम को आई थी, तो वीडियो आज सुबह बनाया जा रहा है, तो उसको डिटेल से बताया जाएगा कि वीडियो आपका जो एग्जाम है यूपीएसआई का कब तक हो सकता है, क्योंकि रेलवे का कैलेंडर अपना अलग चल रहा है, एसएससी ने भी अपना कैलेंडर जारी कर दिया है और एसएससी, रेलवे और यूपीएसआई तीनों एग्जाम एक साथ टकरा रहे हैं, लेकिन सेंटर तो एसएससी ने पूरा लॉक कर दिया है, रेलवे भी लॉक हो गया है, लेकिन बीच में जो 10 दिन का समय ओपन हुआ मैं उसको दिखा दे रहा हूँ, क्या उन दिनों में वाकई में यूपीएसआई का एग्ज़ाम हो सकता है या एग्ज़ाम काफ़ी लंबा लेंदी जाने वाला है। तो चलते बात किया जाएगा UPSI Exam के बाद बारे में। तो चलते वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो लास्ट तक बनेगा। चैनल पर नया वीडियो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए एसएससी क्या है ना कि हर एक साल अपना एग्जाम कराती है, जहाँ पे एसएससी का सेंटर आता है वहाँ पे कोई एग्जाम का सेंटर नहीं रहता है, ना ही सेंटर सेंटर वाले उनको प्रोवाइड कराते हैं। पहली बात ये ध्यान ध्यान रखिएगा, इसलिए अन्य एग्जामों को दिक्कत होती है कराने में। एसएससी बैंक का अपना सेंटर फिक्स है, उन सेंटरों पे कोई अन्य एग्जाम पॉसिबल नहीं है, चाहे UP SI हो चाहे कोई भी एग्जाम हो। तो देखिए यहाँ पे जो सेंटर कल एसएससी का आया है, सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपका सीएचएसएल का एग्जाम है तीन से है, सब इंस्पेक्टर का 2020 का ग्यारह से है, नवंबर की बात कर रहा हूँ मैं, अक्टूबर की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आपका स्टेनोग्राफर का है जो ग्यारह से लेके पंद्रह तक है, उसका तुरंत तुरंत स्टार्ट हो जाएगा सोलह से लेके आपका और पंद्रह तक चलेगा आपका एग्जाम एसएससी जीडी का। मतलब तीन नवंबर से लेके पंद्रह दिसंबर तक कोई शेड्यूल नहीं है, ना ही सेंटर खाली है, ये तो क्लियर हो गया। लेकिन एक जगह सेंटर कहाँ खाली है मैं आपको बता दे रहा हूँ, पुराना कैलेंडर मैंने देखा है, तेईस अक्टूबर से लेके ठीक है दो नवंबर तक कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, ये सेंटर पूरी तरह खाली है। और हमारे पेपर में भी यही दिया था कि 27 अक्टूबर से लेके बीच के किन्हीं दिनों में एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो देखिए 23 अक्टूबर से लेके 2 नवंबर तक जो सेंटर आपको खाली दिखाई दे रहा है, हो सकता है इन्हीं दिनों में सीबीटी टू करा लिया जाए आपका एनटीपीसी का। तो भैया जब एनटीपीसी हो जाएगा पंद्रह तक ये बिजी शेड्यूल है, तो फिर कहाँ से होगा यूपीएसआई। लेकिन जो बात आयोग बता रहा है कि सेंटर का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है, सेंटर किन्हीं दिनों से मतलब किसी तरह मैनेज कराया जा रहा है, जैसे भी, क्योंकि बीच बीच में मैं बता दे रहा हूँ रेलवे का एग्जाम भी नहीं है। देखिए जैसे यहाँ पे कुछ जैसे जैसे एक दिन भी बीच में गैप होगा, दो दिन भी गैप होगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पे देख लीजिए आप तीन से लेके आठ के तीन तारीख को पेपर है, ठीक है, उसके बाद ख़त्म हो जाएगा, एक दिन पेपर चला जा रहा है। लेकिन तीन से आठ के बीच में जो आपका फ्री है उन दिनों में ये करा देंगे, कुछ दो चार दिन आपका UPSI कराएंगे, ठीक है।
तेईस से लेकर बाईस से लेकर यूपीएसआई में दोस्तों सफलता चाहते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट, आप जानते हैं यूपीएसआई में इस टाइम ट्रेंड कर रहा है ओली बोर्ड। ओली बोर्ड का दोस्तों मॉक टेस्ट आप जानते हैं सबसे नंबर वन में ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि इन्होंने पुराने पैटर्नों को कवर किया है और सर्वाधिक इस बार सिलेक्शन का रिकॉर्ड भी यही बनाने वाले हैं। सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, इस बार जो उन्होंने मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराया है आपके लिए, मुफ्त का मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराया है। मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, तुरंत जाके वहाँ पर चले जाइएगा, आपको मुफ्त का एक रुपया पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, आपको मुफ्त का मॉक टेस्ट मिल जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे आपको मॉक टेस्ट टेस्ट लेना है। दोस्तों आपके पास ऐसा इंटरफेस दिखाएगा, आप उस पर वहाँ पे ईमेल आईडी डालिएगा, अपना पासवर्ड डालिएगा, मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करिए। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों क्या दिखाई देगा आपको, यहाँ पे एक ऊपर की तरफ आपको दिखाई देगा, यहाँ पे इंटरफेस लॉगिन का। लॉगिन आप कर लेंगे। लॉगिन कैसे होगा, ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, पासवर्ड डालने के बाद आपको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके पास ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ओली बोर्ड का आपका इंटरफेस खुल गया जो बहुत ही शानदार है। यहाँ पे एक टेस्ट, यहाँ पे दो टेस्ट, तीन टेस्ट, चार टेस्ट, पाँच टेस्ट, छः, सात, आठ, दस टेस्ट आपके लिए मुफ्त में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में तुरंत जाकर जुड़िए, क्योंकि ऑफर सीमित समय के लिए। और यदि इससे आप 220 प्लस कवर कर रहे हैं तो 100 परसेंट आ जाइए, आप श्योर रहिए आपकी सफलता आपके कदम चूमेंगी। 100 परसेंट आप यूपीएसआई में टॉप करेंगे, क्योंकि ओली बोर्ड का इस टाइम नंबर टेन पे चल रहा है। बहुत ही बहुत ही बेहतरीन पैटर्न को कवर किया गया है। सफलता चाहिए तो ओली बोर्ड के लिए आपको लिंक पर जाना पड़ेगा। तो मुफ्त में रजिस्ट्रेशन कीजिए और मुफ्त में आपको मॉक टेस्ट का आएंगे, ठीक है। तेईस से लेके बाईस से लेके आपका जो तीन अक्टूबर तक, तीन नवंबर तक चल रहा, उस दो चार दिन गैप मिलेगा, उसमें भी एग्जाम कराएंगे अपना, ठीक है। उसके बाद आप देखिए जैसे जैसे गैप मिल रहा है वैसे वैसे एग्जाम एक कराते रहेंगे। तो हो सकता है नवंबर के शुरुआती दिनों में फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाए, जो कैलेंडर से लग रहा है और जो आपके भर्ती बोर्ड ने बताया भी था सत्ताईस अक्टूबर से नहीं तो नवंबर के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगा और अक्टूबर में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो यही शेड्यूल लग रहा है, क्योंकि पूरा शेड्यूल पूरे भारत के जितने भी एग्जामिनेशन शेड्यूल है, बैंकिंग हो गया, रेलवे हो गया, एसएससी हो गया, सारा बुक हो चुका है। और यूपी पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड ने भी अपने अपने जो भी उनका इंटरव्यू था उसमें स्पष्ट किया है कि सेंटर की समस्या आ रही है एग्जाम कराने के लिए। तो देखिए अब क्या होता है, जो स्थिति बन रही है यहाँ पे कैलेंडर को लेकर मैंने बहुत एक्सप्लेन कर दिया है। अब आगे भर्ती बोर्ड बताएगा और अगले सप्ताह से शायद इसी सप्ताह से एग्जाम सेंटर भी अलर्ट होना शुरू हो जाएगा, उसके बारे में बात किया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।